नमस्कार दोस्तों, tulika_darshan चैनल में मैं Rama Shankar Dimri आपका स्वागत करता हूं। और आज इस अंक में हम यूनिट दो का भाग तीन लेके आए हैं, जिसमें हम पहाड़ी शैली से संबंधित उन 50 प्रश्नों को देखेंगे जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं और शायद इस बार परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो हमारा 101वां प्रश्न है, गढ़वाल शैली की खोज का श्रेय किसे जाता है? M S Randhawa, W G Archer, barrister Mukundilal या उपरोक्त में कोई नहीं। तो गढ़वाल शैली की खोज का श्रेय जाता है बैरिस्टर मुकुंदीलाल को। 102वां प्रश्न है, कांगड़ा शैली के संस्थापक राजा किसे माना जाता है? कांगड़ा शैली के संस्थापक राजा किसे माना जाता है? ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है और कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया है। तो हमारे पास विकल्प हैं उम्मेद सिंह, सावंत सिंह, जय सिंह और संसार चंद। तो कांगड़ा शैली के संस्थापक राजा संसार चंद को माना जाता है, तो विकल्प डी सही हो जाता है। 103वां प्रश्न है, डोगरा आर्ट गैलरी कहाँ स्थित है? श्रीनगर, जम्मू, चंबा या शिमला? तो डोगरा आर्ट गैलरी जो है जम्मू में स्थित है और कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में आर्ट गैलरी से संबंधित भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जितनी भी फेमस आर्ट गैलरी हैं उनको आप जरूर देखिएगा कि कहाँ पर वो स्थित हैं या किस राज्य में या किस शहर में स्थित हैं। 104वां प्रश्न है, गढ़वाल शैली के प्रसिद्ध चित्रकार किसे माना जाता है? अब यहाँ पर देखिए, गढ़वाल शैली के प्रसिद्ध चित्रकार का नाम पूछा है, विकल्प है मोलाराम, मनोहर, सेवकराम और हुलासलाल। तो गढ़वाल शैली के प्रसिद्ध चित्रकार जो हैं वह हैं मोलाराम और मोलाराम का पूरा नाम है मोलाराम तोमर। तो विकल्प ए सही हो जाएगा। 105वां प्रश्न है, अभिसारिका क्या है? एक प्रकार का नृत्य, अष्टनायिकाओं में से एक, चित्रकला शैली या एक दार्शनिक अवधारणा। अभिसारिका जो है अष्टनायिकाओं में से एक है और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर नायक नायिका भेद के चित्र बनाए जाते थे, जिसमें कि नायिकाओं के आठ प्रकारों का वर्णन है और अभिसारिका अष्ट नायिकाओं में से एक नायिका है। 106वां प्रश्न है, मोलाराम आर्ट गैलरी कहाँ स्थित है? देहरादून, रामनगर, नैनीताल या श्रीनगर। तो मोलाराम आर्ट गैलरी श्रीनगर में स्थित है और ये श्रीनगर जो है वो श्रीनगर गढ़वाल वाला श्रीनगर है, जम्मू कश्मीर वाला श्रीनगर नहीं है। तो मोलाराम आर्ट गैलरी श्रीनगर गढ़वाल में स्थित है। 107वां प्रश्न है, किस जगह के रुमाल प्रसिद्ध हैं? शिमला, कुल्लू, चंबा और मंडी। तो चंबा के रुमाल काफ़ी प्रसिद्ध हैं और इस रुमाल में एम्ब्रॉयडरी की जाती है, तो इस प्रकार से ये रुमाल जो है टूरिस्ट के बीच में काफ़ी लोकप्रिय भी है। 108वां प्रश्न है, मनकू द्वारा चित्रित ग्रंथ है महाभारत, गीत गोविंद, रामायण और रसिक प्रिया। तो मनकू द्वारा गीत गोविंद को चित्रित किया गया था, तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाता है गीत गोविंद। 109वां प्रश्न है, गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक के लेखक कौन है? वाचस्पति गैरोला, डॉक्टर यशवंत कटोच, बैरिस्टर मुकुंदीलाल या फिर शिव प्रसाद डबराल। तो गढ़वाल पेंटिंग जो पुस्तक है उसके लेखक है बैरिस्टर मुकुंदीलाल और इन्हीं को गढ़वाल शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय भी जाता है। 110वां प्रश्न है, सुलेमान शिकोह के साथ कौन से चित्रकार गढ़वाल दरबार में आए थे? मौलाराम, सामदास, हरदास या विकल्प बी सी दोनों, यानी कि सामदास और हरदास। तो सुलेमान शिकोह के साथ जो चित्रकार गढ़वाल के दरबार में आए थे वो थे सामदास और हरदास, यानी कि विकल्प जो बी और सी दोनों हैं। तो जो सामदास और हरदास हैं ये पिता पुत्र की जोड़ी थी जो सुलेमान शिकोह के साथ में आई थी और सुलेमान शिकोह दारा शिकोह का पुत्र था और औरंगजेब के डर के कारण ये जो है गढ़वाल के दरबार में शरण लेते हैं। 111वां प्रश्न है, कांगड़ा शैली में कितने प्रकार की नायिका होती है? एक, सात, तीन या आठ? तो कांगड़ा शैली में तीन प्रकार की नायिकाएं हैं, स्वकीया, परकीया और सामान्य। 112वां प्रश्न है, पहाड़ी चित्रकला मुख्यतः किस क्षेत्र की है? राजस्थान की पहाड़ियों की, पंजाब की पहाड़ियों की, उत्तर प्रदेश की पहाड़ियों की या फिर कश्मीर की पहाड़ियों की? तो पहाड़ी चित्रकला मुख्यतः पंजाब की पहाड़ियों की जो है कला शैली है। अब यहाँ पे देखिए पंजाब की पहाड़ियों को क्यों यहाँ पर लिखा गया है, तो मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जब पंजाब का विभाजन नहीं हुआ था उस समय हरियाणा और हिमाचल प्रदेश संयुक्त रूप से पंजाब राज्य के अंतर्गत आते थे। पंजाब से ही हरियाणा का गठन किया गया और पंजाब की जो पहाड़ी इलाके थे जो आज हम हिमाचल प्रदेश के नाम से जिसको जानते हैं, इसीलिए इसको पंजाब की पहाड़ियों की कला कहा गया था। 113वां प्रश्न है, गुलेर शैली के लगभग कितने चित्र प्राप्त हैं जो रामायण पर आधारित हैं? विकल्प है 15, 14, 11 और 30। तो गुलेर शैली के लगभग 14 चित्र प्राप्त हैं जो रामायण पर आधारित हैं। 114वां प्रश्न है, कांगड़ा शैली के चित्रों के विषय हैं रागमाला, नायक नायिका, कृष्ण लीला या उपरोक्त सभी। तो कांगड़ा शैली में उपरोक्त सभी विषयों पर यानी कि रागमाला, नायक नायिका और कृष्ण लीला पर चित्रों का निर्माण किया गया है। 115वां प्रश्न है, पहाड़ी शैली में कहाँ पर त्रिआयामी प्रभाव आया था? गढ़वाल, कांगड़ा, कुल्लू या मंडी? तो पहाड़ी शैली में त्रिआयामी प्रभाव आया था मंडी शैली में, तो ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
एक सौ सोलहवां प्रश्न है, पहाड़ी शैली का सर्वप्रथम परिचय किसने दिया था? जेसी फ्रेंच, कार्ल खंडालावाला, मूरक्राफ्ट या आनंद कुमार स्वामी? तो पहाड़ी शैली का सर्वप्रथम परिचय दिया था मूरक्राफ्ट ने, तो विकल्प सी सही हो जाता। और यह प्रश्न पूछा भी गया है इससे पहले जो प्रतियोगी परीक्षाएं हुई है वहां पर। एक सौ सत्रहवां प्रश्न है, नेता कलाकार किसे कहा जाता है? मनकू, सजनू, चैतू या मोलाराम को? तो नेता कलाकार कहा जाता है मोलाराम को। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि कई बार जो चित्रकार है उनकी उपाधियों के बारे में भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो मोलाराम को नेता कलाकार की उपाधि प्रदान की गई है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। एक सौ अठारहवां प्रश्न है, वैष्णव मत का भंडारा चित्र किस शैली में चित्रित किया गया है? कांगड़ा, नूरपुर, गढ़वाल या चंबा? तो वैष्णव मत का भंडारा जो है नूरपुर चित्र शैली में चित्रित किया गया है, तो विकल्प बी सही हो जाएगा। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न है, राजा संसार चंद किस शैली से संबंधित हैं? चंबा, मेवाड़, कुल्लू या कांगड़ा? तो राजा संसार चंद का संबंध है कांगड़ा शैली से, और ये कांगड़ा जो रियासत थी उस रियासत के राजा थे। एक सौ बीसवां प्रश्न है, द्रौपदी का चीरहरण चित्र किस शैली का चित्र है? देखिए यहाँ पर जो प्रसिद्ध चित्र हैं उनके बारे में पूछ लिया जाता है। तो द्रौपदी का चीरहरण चित्र किस शैली का चित्र है? गुलेर, कांगड़ा, बसोहली या फिर नूरपुर? तो द्रौपदी का चीरहरण जो चित्र है वो है गुलेर शैली का, तो इसको भी आप अपने नोट्स में जरूर शामिल कीजिएगा। एक सौ इक्कीसवां प्रश्न है, हीर रांझा सोनी महिवाल चित्र किस शैली का है? गढ़वाल, जम्मू, कांगड़ा या फिर मंडी? तो हीर रांझा सोनी महिवाल जो चित्र हैं वो कांगड़ा शैली के चित्र हैं। एक सौ बाईसवां प्रश्न है, बसोहली शैली के संस्थापक राजा कौन है? संसार चंद, भोगपाल, नरेंद्र शाह या सावंत सिंह? तो बसोहली शैली के संस्थापक जो राजा हैं वो हैं भोगपाल। तो कई बार जो चित्रकला शैली है उनके संस्थापक राजाओं से भी संबंधित करके प्रश्न पूछा जाता है। तो जितनी भी फेमस या प्रसिद्ध चित्र शैलियां हैं उनके जो प्रसिद्ध राजा हैं या जिस राजा ने उस शैली को बढ़ाने में योगदान दिया या चित्रकारों को जो है योगदान दिया, चित्रकारों को आगे बढ़ाने का जो है मौका दिया, ऐसे राजाओं का नाम आपको जरूर याद करना होगा। एक सौ तेईसवां प्रश्न है, हमीर हट के इक्कीस चित्र किसने बनाए थे? विकल्प है परखू, चैतू, मनकू या सजनू। तो हमीर हट के जो इक्कीस चित्र हैं वो बनाए थे सजनू ने। एक सौ चौबीसवां प्रश्न है, बसोहली शैली में नायिका चित्रण किस रंग से किया गया है? देखिए काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। बसोहली शैली में नायिका चित्रण किस रंग से किया गया है? सुनहरे, बादामी, चमकीले और फाख्ताई। तो बसोहली शैली में जो नायिका चित्रण किया गया है वो बादामी कलर से किया गया है।
एक सौ पच्चीसवां प्रश्न है, पहाड़ी शैली के चित्र किस धर्म से संबंधित हैं? इस्लाम, बौद्ध, जैन या सनातन धर्म? तो पहाड़ी शैली के जो चित्र हैं वो संबंधित हैं सनातन धर्म, और सनातन धर्म के अंदर भी दो शाखाएं यानी कि वैष्णव और शैव, इनसे संबंधित वहां पर चित्र बनाए गए हैं। एक सौ छब्बीसवां प्रश्न है, पहाड़ी शैली की सबसे प्राचीन शैली कौन सी है? बसोहली, कांगड़ा, मंडी या गढ़वाल? तो पहाड़ी शैली की सबसे प्राचीन जो शैली है वो है बसोहली शैली। एक सौ सत्ताईसवां प्रश्न है, नारी के माथे पर अर्धचंद्राकार टीका किस शैली की विशेषता थी? कांगड़ा, पटना, मेवाड़ या फिर गढ़वाल? तो नारी के माथे पर अर्धचंद्राकार टीका जो है वो गढ़वाल शैली के चित्रों की विशेषता थी, और खासकर जो मोलाराम के बनाए हुए चित्र हैं वहां पर आपको ये अर्धचंद्राकार चंदन का टीका देखने को मिल जाएगा। एक सौ अट्ठाईसवां प्रश्न है, किस स्थान के रुमाल प्रसिद्ध हैं? तो ये चंबा के जो रुमाल हैं वो काफ़ी प्रसिद्ध हैं। एक सौ उनतीसवां प्रश्न है, हिमालयन आर्ट पुस्तक के लेखक कौन है? J C French, M S Randhawa, E B Havell या राय कृष्ण दास। तो हिमालयन आर्ट जो पुस्तक लिखी थी वो लिखी थी जेसी फ्रेंच ने, और पुस्तकों से रिलेट करते हुए जितनी भी मुख्य पुस्तकें चित्रकला के क्षेत्र में हैं उन सभी पुस्तकों के नाम और उनके लेखकों को भी आप जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि परीक्षा में एक या दो पुस्तकों से रिलेट करते हुए प्रश्न पूछे जाते हैं। एक सौ तीसवां प्रश्न है, कुल्लू शैली का प्राचीन नाम क्या था? कुल, कल्टू, कुलट या इनमें से कोई नहीं। तो कुल्लू शैली का जो प्राचीन नाम है वह है कुल, और कई जगह पे कुल्टा भी आपको देखने को मिल जाएगा। एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, नीलकंठ व तिब्बती कौवा का चित्रण किस शैली में हुआ है? मुगल, गढ़वाल, मेवाड़ या कांगड़ा? नीलकंठ व तिब्बती कौवे का जो चित्रण हुआ है वो हुआ है गढ़वाल शैली में। तो इस चीज़ को आप जरूर याद रखिएगा, क्योंकि कई बार मौलाराम के चित्रों को भी पूछा जाता है, उनके चित्रों के नाम आपको पता होने चाहिए। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, गुलेर, नूरपुर व सुजानपुर किस शैली के केंद्र थे? तो गुलेर, नूरपुर और सुजानपुर केंद्र थे कांगड़ा शैली के। तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि कांगड़ा शैली के अंतर्गत ये तीन स्थान जो थे वो काफ़ी प्रसिद्ध थे, वहीं पर जो है कांगड़ा शैली का विकास हो जाता है। एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, टाकरी लिपि का सुंदर लेख किस शैली में प्राप्त हुआ है? सिख, गढ़वाल, जम्मू या फिर कांगड़ा? तो टाकरी सील तो टाकरी लिपि का सुंदर लेख हमें प्राप्त हुआ है जम्मू शैली के अंदर। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है, मोलाराम किस लिए प्रसिद्ध थे? चित्रकारी के लिए, लेखन के लिए, कवि के लिए या उपरोक्त सभी? तो मोलाराम जो है उपरोक्त सभी के लिए प्रसिद्ध थे। मोलाराम तोमर चित्रकला भी करते थे, मोलाराम तोमर लेखन का कार्य भी करते थे और वे काव्य रचना भी करते थे। तो इस प्रकार मोलाराम तोमर एक वर्सटाइल पर्सनैलिटी वाले थे जो चित्रकला भी करते थे, लेखन का कार्य भी करते थे और कविताएं भी लिखते थे। तो मोलाराम तोमर ने जो है गढ़राजवंश का इतिहास और अनेक जो है, जो है गढ़वाल के इतिहास से संबंधित पुस्तकें लिखी हैं और जो मोलाराम कविताएं लिखते थे या काव्य पाठ करते थे वे ब्रिज भाषा में करते थे। तो इस चीज़ को आप जरूर नोट कर लीजिएगा कि मोलाराम तोमर चित्रकारी भी करते थे, लेखन का कार्य भी करते थे और कविताएं भी लिखा करते थे। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, कांगड़ा किस शैली की उपशैली है? मुगल, दक्खन, पहाड़ी और राजस्थानी। तो देखिए काफ़ी सरल प्रश्न है। कांगड़ा जो है पहाड़ी शैली का आ, एक केंद्र रहा है और पहाड़ी शैली की एक उपशैली कांगड़ा शैली है। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है, मोलाराम के प्रसिद्ध चित्र थे आंख मिचौनी, अकबर गांव के कुएं पर, हिंडोला या उपरोक्त सभी। तो मोलाराम के ये तीनों के तीनों चित्र जो हैं मोलाराम के काफ़ी प्रसिद्ध चित्र हैं, तो इसलिए विकल्प डी उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। तो जितने भी मोलाराम के प्रसिद्ध चित्र हैं उनको भी आप जरूर देखिएगा, क्योंकि जब गढ़वाल शैली से कोई प्रश्न पूछा जाता है तो वहाँ पर ज़्यादातर मोलाराम तोमर के चित्रों से संबंधित करके प्रश्न को पूछा जाता है, क्योंकि ये तो हमें मालूम है कि गढ़वाल शैली के एकमात्र जो प्रसिद्ध चित्रकार हैं वो मोलाराम तोमर ही हैं, इसलिए मोलाराम तोमर से संबंधित करके उनके चित्रों से ही प्रश्न बनाए जाते हैं। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है, मंडी शैली में किस चित्रकार ने सचित्र रामायण की प्रति का निर्माण किया? कपूरगिरी, फत्तू, सजनू या नयनसुख। तो मंडी शैली में जो है रामायण की सचित्र प्रति बनाई थी कपूरगिरी ने। एक सौ अड़तीसवां प्रश्न है, the art of India and Pakistan पुस्तक के लेखक कौन थे? बेसिल ग्रे, खुशवंत सिंह, विपिन चंद्र, रोमिला थापर। तो the art of India and Pakistan पुस्तक के लेखक है बेसिल ग्रे और इन्होंने इस पुस्तक में भारत और पाकिस्तान की जो आर्ट रही है उसके ऊपर इन्होंने रिसर्च करके ये पुस्तक लिखी थी और जो शोधार्थियों के लिए काफ़ी जो है सहायक सिद्ध होती है। एक सौ उनचालीसवां प्रश्न है, महाराजा रणजीत सिंह किस शैली के संरक्षक राजा थे? जम्मू, पुंछ, गढ़वाल या सिख? तो महाराजा रणजीत सिंह सिख शैली के संरक्षक राजा थे। एक सौ चालीसवां प्रश्न है, Indian painting in the Punjab hills पुस्तक के लेखक कौन थे? Ajay Rawat, Yashodhar Mathpal, W G Archer या Amrita Pritam. Indian paintings in the Punjab hills पुस्तक लिखी है डब्ल्यू जी आर्चर ने और डब्ल्यू जी आर्चर ने बहुत सारी पुस्तकें लिखी हैं, गढ़वाल शैली के ऊपर भी इनकी पुस्तकें हैं, इंडियन पेंटिंग के ऊपर भी पुस्तकें हैं और भारतीय चित्रकला के ऊपर इनकी काफ़ी सारी पुस्तकें हैं। तो जितनी भी पुस्तकें हैं और उनके लेखक हैं उनको भी आप ध्यान में रखिएगा। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है, रागिनी सोरथी किस शैली का चित्र है? जम्मू, चंबा, बिलासपुर या मंडी? तो रागिनी सोरथी जो है वह बिलासपुर शैली का प्रसिद्ध चित्र है। बयालीसवां प्रश्न है, कांगड़ा पेंटिंग पुस्तक के लेखक कौन थे? W G Archer, Yashodhar Mathpal, barrister Mukundilal या अवतार सिंह? तो कांगड़ा पेंटिंग जो पुस्तक लिखी है वो लिखी है डब्ल्यू जी आर्चर ने। एक सौ तैंतालीसवां प्रश्न है, गढ़वाल शैली के चित्रों की क्या विशेषता थी? चमकती दामिनी यानी कि चमकती बिजली, नारी चित्रों में अर्धचंद्राकार टीका, पत्रविहीन वृक्ष या उपरोक्त सभी। तो गढ़वाल शैली के चित्रों की जो विशेषता है वो है उपरोक्त सभी, यानी कि हमें चमकती हुई बिजली भी उन चित्रों में दिखाई देती है। नारी के चित्रों में अर्धचंद्राकार टीका उनके माथे पर बनाया गया है और प्रायः पत्रविहीन वृक्ष यानी कि एक ऐसा वृक्ष जिसमें पत्ते नहीं हैं उनको बहुतायत से गढ़वाल शैली के चित्रों में बनाया गया है। इसलिए उपरोक्त सभी विशेषताएं आपको गढ़वाल शैली के चित्रों में मिल जाएंगी। एक सौ चौवालीसवां प्रश्न है, दी पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग पुस्तक के लेखक कौन थे? Dangerfield, Stella Kramrisch, barrister Mukundilal या कार्ल खंडालावाला? तो दी पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग पुस्तक लिखी थी कार्ल खंडालावाला ने और कार्ल खंडालावाला जी भी काफ़ी जो है पुस्तकों के लेखक हैं। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है, लहरू और निक्कू किस शैली के चित्रकार थे? चंबा, गुलेर, गढ़वाल या जम्मू? लहरू और निक्कू जो थे चंबा शैली के चित्रकार थे। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, राजा राज सिंह किस शैली के संरक्षक राजा थे? जम्मू, चंबा, गढ़वाल और सिख। तो राजा राज सिंह जो है चंबा शैली के संरक्षक राजा थे। जिस प्रकार से राजा संसार चंद कांगड़ा शैली के संरक्षक राजा थे, उसी प्रकार चंबा शैली के जो राजा हैं वह हैं राजा राज सिंह। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, गजलक्ष्मी किस शैली का चित्र है? चंबा, कांगड़ा, मंडी और गढ़वाल। तो गजलक्ष्मी जो चित्र है वो है मंडी शैली का प्रमुख चित्र। एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है, दस गुरुओं के चित्र किस शैली में बनाए गए थे? विकल्प है जम्मू, चंबा, पुंछ और सिख। तो दस गुरुओं के जो चित्र बनाए गए थे वो सिख शैली में बनाए गए थे। विकल्प डी सही हो जाएगा। एक सौ उनपचासवां प्रश्न है, वसोली शैली में हास्य किस प्रकार से बनाया जाता था? अलंकृत, सादा, अलंकृत व सादा या इनमें से कोई नहीं। तो वसोली शैली के जो चित्र होते थे उन पर जो हास्य बनाया जाता था वो सादा बनाया जाता था, उसको अलंकार या अलंकृत रूप से नहीं बनाया जाता था। एक सौ पचासवां प्रश्न है, मोलाराम के वंशजों ने चित्रकला छोड़ने के बाद कौन सा पेशा अपनाया? लेखन, बुनाई, स्वर्णकारी या वास्तुकार? तो मोलाराम तोमर के जो वंशज थे उन्होंने जब चित्रकला छोड़ी तो उसके बाद उन्होंने स्वर्णकारी का व्यवसाय अपनाया था और ऐसा माना जाता है कि जितने भी मोलाराम तोमर के वंशज थे जिन्होंने चित्रकला का कार्य किया, वे मानसिक रूप से विक्षिप्त हो जाते थे और इसी कारण उन्होंने जो है इस चित्रकला के कार्य को छोड़ करके स्वर्ण कार्य का कार्य अपनाया था। तो ये था tulika_darshan चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने उन 50 प्रश्नों को देखा जो परीक्षा की दृष्टि से पूछे जा सकते हैं।
हमारे आज के अंक का प्रश्न है, जमीन चित्र किस कलाकार का है? तो आपको बताना होगा कि जो जमीन चित्र है उसे किस कलाकार ने बनाया है। विकल्प है मंजीत बाबा, नलिनी मलानी, एम एफ हुसैन और डॉक्टर रणवीर बिष्ट। तो आपको इस प्रश्न का जवाब कमेंट में देना होगा। पिछले अंक में हमने आपसे प्रश्न पूछा था, अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपने चित्र किस रंग से बनाए? तैल, एक्रेलिक, जल रंग और पेस्टल। तो अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपने चित्रों को जल रंग से बनाया था। सदस्यों ने इसका बिल्कुल सही जवाब दिया है। तो ये था tulika_darshan चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने पहाड़ी शैली से संबंधित उन 50 प्रश्नों को देखा जो परीक्षा में संभावित रूप से आ सकते हैं। तो आज का एपिसोड आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।